नमस्कार, sbt news में आपका स्वागत है। पेश है 28 सितंबर, बुधवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। राजस्थान के लाखों किसानों को मिलेगा ब्याज मुक्त लोन। पीएम के अल्प दौरे को भव्य बनाने में जुटी भाजपा। शादी के 16 साल बाद टीचर बनी अब केबीसी में। फेस्टिव सीजन के साथ ही बाजार में आई बहार और पूनिया पहुंचे उदयपुर, बोले इस्तीफे दे दिए तो सरकार कैसे चल रही है। और अब खबरें विस्तार से। सहकारी बैंकों की ओर से राजस्थान के लाखों किसानों को ब्याज मुक्त लोन बांटा जाएगा। हजारों नए किसानों को सदस्य बनाकर सहकारिता से जोड़ा जाएगा। इसके लिए ऋण वितरण प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। ग्राम सेवा सहकारी समितियों की चुनाव प्रक्रिया पूरी होने के बाद वितरण प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। अकेले सीकर केंद्रीय सहकारी बैंक की ओर से जिले में एक लाख से ज्यादा किसानों को ब्याज मुक्त लोन बांटा जाएगा। बैंक के एमडी विक्रम सिंह के अनुसार ब्याज मुक्त लोन की अधिकतम सीमा फिलहाल डेढ़ लाख रुपए है। राजस्थान कांग्रेस में जारी हाई प्रोफाइल पॉलिटिकल ड्रामे के बीच सभी की नजरें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के राजस्थान में प्रस्तावित अल्प प्रवास पर भी टिकी हुई है। दरअसल प्रधानमंत्री शुक्रवार 30 सितंबर को गुजरात के अंबाजी में जनसभा और फिर अंबाजी धाम में दर्शन करने के बाद राजस्थान की सीमा के आबू रोड पर बने मानपुर हाईवे पट्टी से नई दिल्ली लौट सकते हैं। हालांकि प्रधानमंत्री का आबू रोड के रास्ते नई दिल्ली लौटने का भी ऑफिशियल कार्यक्रम जारी नहीं हुआ है, लेकिन शासन प्रशासन अलर्ट मोड पर है। कोटा की शोभा कंवर ने अपने जुनून के दम पर 21 साल पुराना अपना सपना पूरा किया है। वो मंगलवार रात अमिताभ बच्चन के साथ हॉट सीट पर बैठी थी। उन्होंने कौन बनेगा करोड़पति में एक के बाद एक 11 सवालों के सही जवाब दिए। केबीसी में जाने का उनका सपना कई सालों से था। पहले वो तीन बार रिजेक्ट हो गई थी। इस बार चौथे प्रयास में वो सफल रही और छह लाख से ज्यादा की रकम जीत कर लौटी। उन्होंने बताया कि वो आरपीएससी का exam क्लियर कर टीचर बनी। शारदीय नवरात्र महापर्व के आगाज के साथ ही डूंगरपुर में भी फेस्टिवल सीजन शुरू हो गया है। बाजार दुल्हन की तरह सज गया है। त्योहारी सीजन शुरू होने के साथ ही इलेक्ट्रिकल्स एवं इलेक्ट्रॉनिक्स व्यापार में भी खासा बूम आ जाता है। दो वर्ष कोरोना काल के चलते ग्राहकी खासी प्रभावित हुई थी। इस वर्ष कोरोना से राहत मिलने से इलेक्ट्रॉनिक्स व्यापार में अच्छी ग्राहकी की उम्मीद है। इलेक्ट्रिकल्स एवं इलेक्ट्रॉनिक्स व्यापारी भूपेश पांड्या बताते हैं कि कोविड के दो साल में भी ठीक ठाक ग्राहकी हुई थी। डूंगरपुर में दिवाली का मार्केट बहुत अच्छा रहता है। कांग्रेस के सियासी घटनाक्रम के थमने के बाद बीजेपी के प्रदेशाध्यक्ष सतीश पूनिया बुधवार को उदयपुर पहुंचे। डबोक एयरपोर्ट पर कार्यकर्ताओं ने उनका स्वागत किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि राजस्थान में सियासी ड्रामा हो रहा है। तीन विधायकों को नोटिस देने के मामले में भी पूनिया ने तंज कसा। उन्होंने कहा कि ये उसी तरह से है जिस तरह से एसपी गलती करे और सिपाही को सस्पेंड कर दिया जाए। उन्होंने कहा कि ये अपने आप में विचित्र है कि इस्तीफा देने के बाद भी विधायक और मंत्री अपने ऑफिस में जा रहे हैं।
गहलोत सरकार की ओर से मेयर पद से बर्खास्त किए जाने के बाद सौम्या गुर्जर अब हाई कोर्ट जाने की तैयारी कर रही हैं। वे हाई कोर्ट में न्यायिक जांच की रिपोर्ट को चुनौती दे सकती हैं। इसे देखते हुए राज्य सरकार ने कल हाई कोर्ट में कैविएट दायर कर दी है। इधर भाजपा के पदाधिकारी इस मामले पर सक्रिय हो गए हैं। भाजपा के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष और कैबिनेट में मंत्री रहे अरुण चतुर्वेदी इस मामले को अपने स्तर पर देख रहे हैं। जोधपुर कमिश्नरेट की चौपासनी हाउसिंग बोर्ड थाना पुलिस और जिला विशेष टीम पश्चिम की संयुक्त कार्रवाई में हरिनगर में मकान पर दबिश देकर हवाला कारोबार के संदेह में बैग से पैंतालीस लाख चालीस हजार रुपये जब्त कर एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया है। ये राशि कुछ हवाला कारोबार के लिए ही युवक को मिले थे। थानाधिकारी जुल्फिकार अली ने बताया कि मूलतः भीलवाड़ा में सुहाना थाना के अंतर्गत राधे नगर हाल हरिनगर निवासी धर्मदास उर्फ राहुल जयसवानी को गिरफ्तार किया गया है। राजस्थान के सबसे बड़े अस्पताल SMS की सुरक्षा का जिम्मा अयोग्य और अनफिट सुरक्षा कर्मियों के भरोसे है। अस्पताल में एक के बाद एक आपराधिक वारदातें हो रही है, लेकिन पोल खुलने के डर से अस्पताल में बिना पुलिस वेरिफिकेशन और रिकॉर्ड के सुरक्षा कर्मियों ने हड़ताल शुरू कर दी है। इनकी नियुक्ति करने वाले अधिकारी भी अब बचने का प्रयास करते नजर आ रहे हैं। सीकर जिले में स्थित खाटू श्याम मंदिर गुरुवार को शाम चार बजे तक बंद रहेगा। बाबा श्याम की विशेष सेवा पूजा होने के कारण भक्तों के दर्शन के लिए बंद किया जाएगा। मंदिर कमेटी ने इस संबंध में सूचना जारी की है। मंदिर कमेटी के कोषाध्यक्ष कालू सिंह ने आदेश जारी कर बताया कि उनतीस सितंबर को बाबा खाटू श्याम की विशेष सेवा पूजा होने के कारण मंदिर सुबह साढ़े चार से शाम के चार बजे तक बंद रहेगा। बाड़मेर में पशु आहार की आड़ में नकली जीरा बनाने वाली फैक्ट्री पर पुलिस ने दबिश देकर सीज किया है। इस मामले में फैक्ट्री संचालक गणेशपुरा ऊझा गुजरात के धर्मेंद्र कुमार को गिरफ्तार किया गया है। आरोपी नकली जीरे को असली जीरे में मिक्स करने के लिए गुजरात महाराष्ट्र भेजता था। फैक्ट्री बाड़मेर जिले के सिंधरी इलाके में दो माह से चल रही थी। पुलिस ने 19,150 किलोग्राम नकली जीरा जब्त करने के साथ साथ कच्चा माल भी जब्त किया है। जयनारायण व्यास विश्वविद्यालय के wild life eco tourism diploma course के विद्यार्थियों ने अरावली के इकोसिस्टम में कुंभलगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य तथा जवाई लेपर्ड कंजर्वेशन रिजर्व में दो दिवसीय शैक्षणिक भ्रमण किया। विद्यार्थियों ने सेंचुरी के जीव बाहुल्य क्षेत्र में वन्य जीवों के पद चिन्हों का भी अवलोकन किया एवं विभिन्न प्रकार की अड़तीस पक्षी प्रजातियों सहित भेड़िए, जरख तथा तेंदुए के पद चिन्हों को रिकॉर्ड किया। यूं तो सालों पहले ही रेबीज की रोकथाम के लिए दवाई बनाई जा चुकी है। इससे रेबीज से मौतों के आंकड़ों में तो काफ़ी हद तक कमी आई है, लेकिन सवाई माधोपुर जिले में रेबीज के मामलों में अब तक लगाम नहीं लग सका है। पिछले आठ माह की बात करें तो 1015 मरीज रेबीज का उपचार कराने के लिए जिला अस्पताल पहुंच चुके हैं। सिर्फ सितंबर माह में ही 119 मरीजों ने जिला अस्पताल में रेबीज का उपचार कराया है।
जोधपुर नगर निगम उत्तर क्षेत्र में सफाई व्यवस्था को अधिक बेहतर बनाने को लेकर आठ वार्डों में डोर टू डोर कचरा संग्रहण के लिए 11 ऑटो टिप्पर की व्यवस्था की गई है। महापौर उत्तर कुंती परिहार और आयुक्त उत्तर अतुल प्रकाश ने हरी झंडी दिखाकर इन ऑटो ट्रिपर को रवाना किया। महापौर कुंती परिहार ने बताया कि शहर के वार्ड संख्या 6, 18, 19, 20, 21, 22, 23 और 24 में डोर टू डोर कचरा संग्रहण के लिए 11 वाहन लगाए गए हैं। bikaner के महाराजा गंगा सिंह विश्वविद्यालय ने पीजी सहित डिप्लोमा कोर्स की प्रवेश तिथि में बढ़ोतरी कर दी है। प्रवेश प्रभारी डॉक्टर धर्मेश हरवानी ने बताया कि MSc computer science lateral entry, MSc cyber security, MSc in biotechnology, MA Rajasthani, master of business administration in agri business, master of business administration in renewable energy सहित विभिन्न पीजी डिप्लोमा कोर्स में प्रवेश के लिए अब पाँच अक्टूबर तक ऑनलाइन आवेदन किए जा सकते हैं। जोधपुर में स्टेट लेवल बीएएनएस स्टूडेंट्स संघर्ष समिति ने तीन सूत्री मांगों को लेकर सरकार के नाम एडीएम एमएल नेहरा को एक ज्ञापन सौंपा। समिति के प्रदेश प्रवक्ता अनुराग अवस्थी व निशांत चावला ने बताया कि करवड़ स्थित आयुर्वेद विश्वविद्यालय में विगत 2015 से 50 छात्रों की प्रवेश क्षमता के साथ बीएससी नर्सिंग college संचालित किया जा रहा है। आज सात वर्ष पूर्ण होने के पश्चात यहाँ से तीन बैच डिग्री प्राप्त कर निकल चुके हैं, इसलिए बीएससी नर्सिंग एलोपैथ के तर्ज पर पृथक से राज्य स्तर का कैडर बनवाकर वेतनवार निश्चित किया जाना चाहिए। ज्ञापन में बीएससी नर्सिंग एलोपैथी की इंटर्नशिप लागू कर इन्हीं के समान इंटर्नशिप भत्ता देने की भी मांग की गई है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल sbt news को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।